Good morning. तो जैसे आप सभी लोगों को पता है कि Competition Community बिलासपुर में cgpsc मेंस का नया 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 सिलेबस, नया कोर्स शुरू हो चुका है। और आप सभी जानते हैं कि cgpsc बहुत ही गंभीर है, है ना। आपके करियर को लेकर हम भी बहुत गंभीर हैं और आपके करियर को लेकर हम गंभीर हैं। जब मैं ये बोलता हूँ तो इसका ये मतलब होता है कि हम आपके साथ में प्रतिबद्ध हैं कि, है ना, आपको हम अपने कोचिंग के माध्यम से, अपने सेंटर के द्वारा एक उचित मकाम तक ले चल लेके जा सके, जहाँ तक आप जाने के ख्वाहिशमंद हैं, जहाँ पर आप जाना चाहते हैं। और आपको ये भी पता है कि, है ना, पीएससी में अलग-अलग विषय होते हैं जिसका अध्ययन करना पड़ता है। अलग-अलग विषय में अलग-अलग प्रकार की बारीकियां होती है, अलग-अलग प्रकार की बारीकियां होती है। इसका मतलब क्या है कि हर विषय को उसको लिखने का ढंग अलग-अलग होता है। तो आप सभी जानते हैं कि पीएससी में अलग-अलग ढंग से अलग-अलग विषय को लिखना पड़ता है। इसमें सबसे सबसे बड़ी बात है, अगर हम बात करें hindi विषय की, तो hindi विषय एक ऐसा विषय है जो बहुत बढ़िया ढंग से लिखा जा सकता है और बहुत बढ़िया ढंग से लिखा जा सकता है। इसका मतलब ये है, अगर उसमें छोटी-छोटी बारीकियों का ख्याल किया जाए, उसमें थोड़ी-थोड़ी जो आमतौर पे जो गलतियां होती हैं, नॉमिनल सी जो गलतियां होती है, अगर इन चीज़ों का ख्याल किया जाए तो उसमें बहुत बढ़िया नंबर लाए जा सकते हैं, है ना। सबसे बड़ी बात है, मेरा ऐसा मानना है कि हिंदी साहित्य में, है ना, बहुत बढ़िया नंबर पाया जा सकता है, क्योंकि उसमें ज़्यादातर जो पोर्शन होता है वो व्याकरण का होता है और व्याकरण को अपने को अपने को लिखने का एक निश्चित प्रकार का ढंग होता है, लिखने की एक निश्चित शैली होती है। तो अगर हम उस निश्चित ढंग को अगर हम पकड़ लें, निश्चित शैली को हम अगर पकड़ लें, तो हम उसमें हिंदी साहित्य में बहुत बढ़िया नंबर ला सकते हैं। और उसमें साहित्य की बातें तो बेसिकली कम होती है, उसमें व्याकरण की बातें ज़्यादा होती है। और व्याकरण की बातें ज़्यादा होती है, इसका मतलब ये है उसमें हम उन बारीकियों का ख्याल करते हैं जिसका ख्याल नहीं करने के कारण से, लिखने में ख्याल नहीं करने के कारण से विद्यार्थियों के नंबर कट होते हैं ना, किसी कारण से उनके नंबर कम होते जाते हैं। तो मैं मैं जानता हूँ कि हिंदी साहित्य में नंबर बढ़िया लाया जा सकता है और बढ़िया लाने के लिए कौन-कौन सी बारीकियों का ख्याल किया जाता है, इसी इसी के बारे में हम बताएंगे आपको। जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि COCO यानी कि Competition Community बिलासपुर, जो कि आपके साथ प्रतिबद्ध है, है ना, पीएससी मेंस की तैयारियों को अच्छे से अंजाम तक ले चलने के लिए। और अच्छे से अंजाम तक ले चलने के लिए आपको हमारे सेंटर में अलग-अलग समय में, जो कि सवेरे और शाम दोनों के समय में होता है, तो जिसके लिए मैं आपको बता दूं कि सुबह सात से दस वाली पाली रहती है जो सु-, जो सुबह का बैच होता है, और शाम का जो बैच होता है वो शाम को शाम को पाँच से लेके आठ के बीच का होता है। तो दोनों में से किसी में भी आप आ सकते हैं। आपका डेमो क्लास आप देख सकते हैं और डेमो क्लास में अगर आपको अच्छा लगा, डेमो में आपको लगा कि इसके बाद फिर मुझे यहाँ पे कंटिन्यू करना है, तो आप वहाँ पे रेगुलर स्टूडेंट के रूप में वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। हमारा जो ये जो बैच है सुबह और शाम दोनों का, ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है, दोनों में से किसी रूप में और वीडियो के रूप में भी आपको ये प्राप्त हो जाएगा।
तो हम क्या कर रहे हैं इसमें आपको ये जानकारी के लिए कि भाई कैसे लिखा जाए, कैसे पढ़ा जाए, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि hindi विषय में कैसे हम बेहतरीन नंबर लेके आ सकते हैं, कहां पर कौन-कौन सी गलतियां होती है, कौन-कौन सी बारीकियों का ख्याल करना चाहिए। तो एक एक छोटा सा टॉपिक मैं आज आपके साथ में कवर करने वाला हूं। और ये ऐसा टॉपिक है जिसको हम बचपन से, बचपन से मतलब तीसरी चौथी क्लास से ही हम कर रहे हैं, तीसरी चौथी क्लास में कर रहे हैं और आज भी हम पीएससी के लेवल पे आके इसी का अध्ययन कर रहे हैं। तो इसका इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि तीसरी चौथी क्लास में जो हमको बताया गया बिल्कुल उसी ढंग से अगर हम लिखेंगे उसको तो नो डाउट कि उसमें आपको सारे नंबर नहीं मिलेंगे, और हम कुछ भी तरीके से लिख देंगे तब तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। जिसको मैं पत्र लेखन बोलता हूँ दोस्तों, तो पत्र लेखन क्या है? पत्र लेखन एक कला है। पत्र लेखन एक कला है और अलग-अलग प्रकार के पत्र को उसको लिखने का ढंग अलग-अलग होता है। अगर हम पारिवारिक पत्रों की बात करें, जिसको हम अपने मित्र मंडली को लिखते हैं, अपने रिश्तेदारों को लिखते हैं, अपने अलग-अलग प्रकार के, जैसे पिताजी है या माताजी है या बड़े भैया हैं, छोटे भाई या छोटी बहन है, इनको पत्र लिखें तो क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, है ना, शब्दों की सीमा कैसे होनी चाहिए, कौन से शब्द के प्रयोग होना चाहिए, अभिवादन का क्या शब्द होना चाहिए, अगर उसमें दिनांक लिखना है तो दिनांक कहाँ पर आना चाहिए, उम्र के आधार पर, उम्र और हमारा रिश्ते के आधार पे हम वहाँ पे शब्दों का चयन करते हैं। ये पारिवारिक पत्रों की बात कर रहा हूँ मैं। अगर हम कार्यालयीन पत्रों के बारे में बात करें, जिसको हम अलग-अलग प्रकार के कार्यालय में लिखते हैं, तो उन पत्रों में, है ना, शब्द कहाँ पे कैसे होंगे, अभिवादन का शब्द कहाँ पर होगा, किसको पत्र लिख रहे हैं हम और किस चीज़ के लिए लिख रहे हैं, मतलब उस पत्र को लिखने का विषय क्या है, इनको अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें और उसको लिखने का तरीका हम थोड़ा सा सीख लें तो पत्र में बेहतरीन नंबर प्राप्त किया जा सकता है। और मैंने देखा है कि बच्चे पत्र तो लिख लेते हैं, पत्र लिख लेते हैं, लेकिन वहाँ पे गलतियाँ क्या होती है, वही गलतियों के बारे में मैं आपको आज थोड़ा सा बताने वाला हूँ। तो जैसे मैंने आपको बोला पत्र लेखन एक कला है, तो कला है, इसको सही ढंग से लिख के उसको उस कला को निखारा जा सकता है। और पत्र लेखन के बारे में एक सबसे अच्छी बात यह है कि पत्र लेखन में करना क्या चाहिए। पत्र लेखन में मेरा मेरा ऐसा मानना, जब उसको मैं बोलता हूँ तो सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। फिर से एक बार बोलूँ, सही शब्दावली सही जगह पर सही तरीके से होनी चाहिए। अगर इन चीज़ों में ज़रा सा भी हेर फेर हुआ, सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से नहीं होगी तो नंबर में पूरे, है ना, तो पत्र लेखन में आपको सारे नंबर नहीं मिलेंगे। तो मैं आपको आपके साथ में यहीं पे काम करूंगा कि सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से कैसे लिखा जाता है। तो हम आज शुरुआत करेंगे एक ऑफिशियल लेटर, जिसको हम बोलते हैं कार्यालयीन पत्र से। तो हम जैसे कि बोलते हैं कि हम अलग अलग स्कूलों से या संस्थाओं से हम क्या है जुड़े हुए हैं। तो मैं सबसे पहले आपको जो एकदम आसान पत्र है, आसान पत्र को चुनने का एक बड़ा कारण भी ये है कि पहले हम आसान पत्र को तो सिर्फ ठीक से लिख लें, सिस्टमेटिक लिख लें, सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से हम लिख लें। अब बाकी पत्रों के बारे में उसके बारे में उसके बाद हम बात करेंगे। तो सबसे पहले जिसको हम बोलते हैं घर ऑफिशियल है ना, मतलब कार्यालय में लिखे जाने वाले पत्रों में से एक पत्र है जिसको हम बोलते हैं प्राचार्य महोदय को लिखा जाने वाला पत्र। और कॉपियों में आपका इस प्रकार का क्या बना रहता है, लाइन बना रहता है। तो ये देखिए हम हम लाइनों का प्रयोग कैसे करेंगे, एक बात। दूसरी दूसरी और महत्वपूर्ण बात यह है जिसको आपको ज़रूर ख्याल रखना चाहिए कि जब हम पत्र लेखन करते हैं तो पत्र लेखन में शुरू से लेकर जहाँ पे हम शुरुआत करते हैं सेवा में या प्रति, वहाँ से लेकर नीचे तक जो भी हम लिखते हैं बीच में कोई भी लाइन नहीं छूटना चाहिए। नहीं छूटना चाहिए मतलब हर लाइन में कोई ना कोई शब्द जरूर होगा। कैसे? ऐसे देखिए, जैसे हम शुरुआत करते हैं, हाँ, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं सेवा में। तो सेवा में यहाँ पे हमने लिखा है ना, सेवा में ऐसे लिखा, ये है अल्पविराम, ठीक है। तो छोटी छोटी बातों का ख्याल करेंगे, कहाँ पे बिंदी है, कहाँ पर अल्पविराम आ रहा है इनको। अब देखिए हमने इस लाइन में लिख तो दिया, अब ये लाइन पूरा का पूरा खाली है, लेकिन उस लाइन में एक शब्द है। तो मेरे बोलने का मतलब ये है कि हर लाइन में कुछ ना कुछ होगा, मतलब पत्र लिखने का यही तरीका है कि सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से होनी चाहिए। ये हो गया। बाकी एक आइडिया बता रहे हैं आपको, जब उसके बाद हम करेंगे तो क्या है, प्राचार्य को लिख रहे हैं तो क्या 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 आना चाहिए, इस प्रकार से आना चाहिए श्रीमान, श्रीमान, बाकी यहाँ पे प्राचार्य महोदय। ये अलग अलग हो सकता है, आपने है ना श्रीमान प्राचार्य महोदय लिखा, या है ना श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, है ना श्रीमान प्राचार्य जी, ऐसे करके भी लिख देते हैं। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि इसके बजाय श्रीमान प्राचार्य महोदय या श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय लिखना ज़्यादा अच्छा है। तो हमने ये लिखा, ये शुरुआत हो गई श्रीमान प्राचार्य महोदय, और उसके बाद फिर अपने विद्यालय का नाम लिखना है। तो विद्यालय का नाम लिखा तो हाँ, तो हमने इस, इस प्रकार से लिखा, क्या लिखा, ये लिखा शासकीय शासकीय गुरुकुल विद्यालय, है ना, शासकीय गुरुकुल विद्यालय पेंड्रा रोड, इस प्रकार से है ना, शासकीय गुरुकुल विद्यालय पेंड्रा रोड हो गया। उसके बाद फिर चूंकि है ना वर्तमान में एक समय था जब पेंड्रा रोड जिला नहीं था, लेकिन वर्तमान में जिला है, तो आपने वहाँ पे है ना ये लिख दिया पेंड्रा रोड, और यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, यहाँ पे लिख दिया छत्तीसगढ़, है ना, छत्तीसगढ़, इस प्रकार से ये हो गया हमारा एड्रेस का पार्ट, जिसको हम बोलते हैं ऊपर में रहता है। कहाँ पे रहता है, इसको एक प्रकार से सिस्टमेटिक लिखेंगे कि एक के नीचे एक दिखे और सुंदर भी दिखे, इस प्रकार से हमको लिखने की आदत डालनी है। ये हो गया हमारा एड्रेस का पार्ट। उसके बाद अगली लाइन में, अगले लाइन में यहाँ पे क्या आएगा, अगले लाइन में यहाँ पे आता है हमारा, इसके इसके बाद वाली लाइन में आता है, ये है विषय, पत्र का विषय। हर पत्र में कोई ना कोई विषय जरूर होता है। किसी भी अधिकारी को हम पत्र लिखते हैं तो कोई ना कोई विषय जरूर रहता है। अधिकारी को पत्र लिखने का मतलब है कोई ना कोई हमारी आवश्यकता या जिसके बारे में हम बोलना चाहते हैं उसका कोई ना कोई एक विषय रहेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि हम किसी प्राचार्य महोदय को, तो मैंने यहाँ पे बताया था श्रीमान प्राचार्य महोदय, श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, तो ये सारी चीज़ें तो आ गई, लेकिन अब उसका विषय क्या है, उसका विषय क्या है? तो कोई ना कोई एक विषय होना चाहिए। तो विषय क्या हो सकते हैं? जैसे कि हम हम बोलते हैं सामान्य रूप से, है ना, छुट्टी के लिए आवेदन पत्र या स्थानांतरण प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र या खेल कूद में जाने हेतु आवेदन पत्र, ये विषय कुछ भी हो सकता है। तो लेकिन लिखने का तरीका वही है। तो जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे हमने अब क्या लिखना है, विषय लिखना है। तो जैसे हमने लिख दिया कि तीन दिनों की, तीन दिनों की, तीन दिनों की अवकाश अवकाश हेतु आवेदन आवेदन पत्र, ये हो गया हमारे पत्र का विषय। ठीक है, मैं एक आइडिया बता रहा हूं आपको किस प्रकार से लिखना है। यहाँ पे शब्द बदल सकते हैं। जब यहाँ जैसे मैंने लिखा तीन दिनों के अवकाश हेतु, तो आप वहाँ पे चार दिनों के अवकाश हेतु भी हो सकता है। अगर आपको लगता है चार नहीं दो दिन का होना चाहिए तो दो दिन के अवकाश हेतु, ये बदल सकता है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा आपको श्रीमान प्राचार्य महोदय, तो ये बदल सकता है। बदल सकता है मतलब प्रधानाचार्य महोदय। यहाँ जैसे मैंने एक विद्यालय का नाम लिख दिया, ये पक्का नहीं है कि सही में हम वहाँ पर पढ़े हैं या नहीं, लेकिन एक तरीका है वो। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे शासकीय गुरुकुल विद्यालय पेंड्रा रोड। अब आपको लगता है पेंड्रा रोड आपको नहीं लिखना है तो रतनपुर लिखिए, आप जयराम नगर लिखिए, आप रायगढ़ लिखिए, आप रायपुर के किसी विद्यालय का लिख सकते हैं। एक आइडिया मात्र है ये, ठीक है। उसके बाद फिर चाहे हम रतनपुर लिखें, पेंड्रा रोड लिखें, मस्तूरी लिखें, जयराम नगर लिखें, सारा का सारा छत्तीसगढ़ में आता है। तो छत्तीसगढ़ तो हमारा वही है प्रांत। तो ये है एड्रेस लिखने का एक तरीका, जो एक के नीचे एक ऐसे सिस्टमेटिक दिखना चाहिए। कहने का मतलब ये है। यहाँ पे विषय आ गया। उसके बाद फिर अगले लाइन में यहाँ पे क्या आना चाहिए, अगले लाइन में यहाँ पे आना चाहिए महोदय, महोदय, ये महोदय लिखा। अब यहाँ पे आ गया फिर से एक बार अल्प विराम। और अल्प विराम लिखने का मतलब क्या है, अब इसके बाद ये है कि हमारा अगले लाइन में जो जाएगा तो शुरुआत इसी के नीचे से होना चाहिए। पत्र लेखन का जो जो मूल भाग है, जिसको हम बोलते हैं बॉडी पार्ट। पत्र लेखन में क्या होता है, जैसे हमने कार्यालय के बारे में बात किया, अब यहाँ पे क्या आना चाहिए, मैं आपको एक आइडिया बता रहा हूँ शुरुआत कैसे होगी। यहाँ पे शुरुआत आमतौर पर ऐसे पत्रों की क्या होती है, सविनय निवेदन। तो इसी के जस्ट नीचे से ऐसे लिखिए, बहुत सुंदर लगता है, सविनय, सविनय निवेदन है कि ऐसे करते करते पूरा आपको जाना है, है ना, कॉपी के आखिरी भाग तक। एक आइडिया बता रहा हूं मैं आपको। सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा ग्यारहवीं कला संकाय में, लिखने का तरीका बता रहे हैं आपको, फिर से बता रहे हैं, क्या बताइए आपको। अब कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं लिखेंगे तो कला संकाय या गणित संकाय या कॉमर्स या वाणिज्य संकाय, इस प्रकार से आपको उसमें लिखना चाहिए। उसमें आपके पत्र का जो सुंदरता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में हम विषय का चयन करते हैं। लेकिन अगर आप उसके जगह में कक्षा दसवीं लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, सविनय निवेदन है कि मैं आपकी शाला में कक्षा दसवीं का नियमित विद्यार्थी हूँ। ये नियमित लिखना जरूरी है, क्यों? क्योंकि भाई छुट्टी के लिए आवेदन मांग रहे हैं तो नियमित विद्यार्थियों को ही छुट्टी मांगने की जरूरत पड़ती है। या शुल्क मुक्ति के लिए हम पत्र लिखते हैं तो नियमित विद्यार्थियों को ही शुल्क मुक्ति के लिए पात्र माना जाता है, वही लोग आवेदन कर सकते हैं। इसलिए नियमित छात्र हूँ या नियमित विद्यार्थी हूँ, ये लिखना बहुत ज़रूरी है। लिखना कैसे है? सविनय निवेदन है कि मैं आपकी शाला में कक्षा ग्यारहवीं कला संकाय का नियमित विद्यार्थी हूँ या नियमित छात्र हूँ। ये शब्दों का अलग अलग प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं। ख्याल क्या करना है, शुरुआत कहाँ से करना है, तो ये जो अल्पविराम किया है उसके नीचे से करते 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 यहाँ तक जाएंगे पत्र के आखिरी तक। उसके बाद अगले भाग में आएंगे तो अगली लाइन में जब हम आएंगे तो अगली लाइन में हमारा पत्र के सब शब्द जो वहाँ पे जहाँ जो भी खत्म होगा वो यहाँ से शुरुआत हो गया। सविनय निवेदन है कि मैं आपकी शाला में कक्षा ग्यारहवीं कला संकाय का नियमित विद्यार्थी हूँ। और उसके बाद फिर है ना पिछले दिनों है ना मैदान में खेलते हुए मैं अचानक फिसल कर गिर गया, जिसके कारण से मेरे पैर में एक साधारण सी चोट आई है, जिसके कारण से मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। चोट लगी है पैर में, विद्यालय नहीं आ सकता, आप ये बोलना चाहते हैं। तो आपने उसको शब्दों में क्या कर दिया, इस प्रकार से शब्दों में आपने उसको ढाल दिया। उसके बाद फिर हो गया, आपने क्या बता दिया कि पैर में चोट लगने के कारण से या बीमार पड़ जाने के कारण से या घर में आवश्यक कार्य होने की वजह से या आवश्यक कार्य की वजह से मैं बाहर जाने के कारण से, ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं अवकाश लेने के, छुट्टी लेने के। तो हमने छुट्टी के लिए कारण बता दिया। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर विषय में लिखा था तीन दिनों की अवकाश हेतु, तो तीन दिनों के अवकाश के लिए हमने कारण बता दिया कि आवश्यक कार्य हो सकता है, पैर या शरीर में दर्द होने के कारण से हो सकता है, या आवश्यक कार्य से है ना अपने अपने क्षेत्र से अपने शहर से बाहर जाने के कारण से, या घर में अत्यावश्यक कार्य होने के कारण से, ऐसे कई सारे कारण हो सकते हैं जिनको आप दर्शा सकते हैं। लेकिन जो भी कारण बताएंगे, कारण के छुट्टी का लिखा आपने तीन दिनों की, तो वो दिन कितने होने चाहिए, तीन ही होने चाहिए। तो अतः उसके बाद फिर करेंगे तो अगले पैराग्राफ में क्या आएगा, यहाँ पे आएगा, ये पूरा हो गया एक पैराग्राफ में। उसके बाद अगला करेंगे तो यहाँ से शुरू होगा, पैराग्राफ बदल के लिखेंगे अतः। अगला पैराग्राफ की शुरुआत ऐसे होगी, जहां पर हमने लिखा ना पैराग्राफ बदलना इतना छोड़ा तो यहाँ पे भी इतना छोड़ेंगे। तो अतः आपसे निवेदन है कि मुझे तीन दिन, तो तीन दिन को आपको लिखना पड़ेगा, कोई भी तारीख है, जैसे आज चौबीस तारीख है तो चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस से सत्ताईस पाँच दो हज़ार तेईस तक, या दो दिन के रहेगा तो चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस से पच्चीस पाँच दो हज़ार तेईस तक, वो दिनों की संख्या कम ज़्यादा रहेगी, उसके आधार पे वो जो डेट जो आप बता रहे हैं, जो दिनांक बता रहे हैं, वो कम या ज़्यादा हो जाएगा। ये एक आइडिया बताने का मतलब है कि पत्र में सही सही चीज़ों को लिखना है, सही तरीके से लिखना है। तो यही तरीका लिखने का कि हम एड्रेस वाले भाग में जाएंगे, विषय कहाँ पे रहेगा, कैसे रहेगा, महोदय कहाँ पे रहेगा, सविनय शब्द का प्रयोग किया, मतलब पत्र का जो बॉडी का पहला पार्ट है जिसको हम हम बोलते हैं पैराग्राफ में होना चाहिए, तो कम से कम दो पैराग्राफ। उसके बाद फिर अतः का प्रयोग किएंगे, जिसका मतलब है पैराग्राफ नंबर दो है। और ऐसा करते करते अतः आपसे निवेदन है कि मुझे दो दिन, या हम चूंकि यहाँ पे तीन दिन लिखे हैं तो तीन दिन, तीन दिन करेंगे तो चौबीस, पच्चीस और छब्बीस, तो चौबीस से लेकर छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस तक तीन दिनों की अवकाश प्रदान करने की कृपा करें या महान कृपा करें। इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया जाए। पत्र को जितना सरल रखा जाए, पत्र को जितना सरस रखा जाए, है ना, पत्रों में जब हम प्राचार्य को लिख रहे हैं तो इस प्रकार के शब्दों का चयन करना हमको बहुत ज़रूरी है। तो इस प्रकार से हम करेंगे तो इस प्रकार से करते करते पत्र ऐसे गया। उसके बाद मान लीजिए आपका अगला जो आखिरी जो वाला वाक्य है है ना, अतः आपसे निवेदन है कि मुझे तीन दिनों की अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। मान लीजिए आपका करें यहाँ पर आ गया, ये करें कहीं पे भी आ सकता है आपका। पूर्ण विराम डाला, पूर्ण विराम कैसे डालना है, आधा लकीर के ऊपर आधा लकीर के नीचे, ये ख्याल करना है। विद्यार्थियों में से कई लोगों को ये पता नहीं है पूर्ण विराम लगाते कैसे। देखिए जैसे मैंने यहाँ पूर्ण विराम लगाया तो आधा लकीर के ऊपर आधा लकीर के नीचे, उसी प्रकार से यहाँ करेंगे तो आधा लकीर के ऊपर आधा लकीर के नीचे। एक विशेष बात यह ख्याल करना है, अभी ख्याल करना है कि हम पत्र यहाँ शुरुआत किए, करते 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 लिखते लिखते यहाँ पे आए तो कोई भी लाइन छूटना नहीं चाहिए। ये लाइन यहाँ पे छूटा नहीं है, यहाँ पे मैंने क्या बताया, लिखते लिखते हमें ऐसे जाएंगे और ऐसे करते अगली लाइन में यहाँ तक आएंगे। इस प्रकार से किसी भी लाइन को हमको छोड़ना नहीं है। उसके बाद फिर अगले पैराग्राफ में गए तो शुरुआत यहाँ से की, अतः आपसे निवेदन है कि मुझे तीन दिन, कहने का मतलब 24, 25 और 26 मई 2023 के को तीन दिनों की अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। ये लिखने का एक तरीका है। उसके बाद हमने जब करें बोल दिया तो हमारे पत्र का जो मूल है, जो हम बताना चाहते हैं, इसलिए तीन दिन चाहिए या इसलिए दो दिन चाहिए, वो हो गया पूरा। अब हम पत्र के नीचे वाले भाग में जाएंगे। पत्र के नीचे वाले भाग में जाएंगे, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, हम शुरुआत करेंगे, इसका शुरुआत करेंगे यहीं से, है ना। इस वाले भाग में हम प्रयोग करेंगे सधन्यवाद शब्द का, सधन्यवाद। ये सधन्यवाद शब्द आमतौर पे हम छोटे कोष्ठक में दर्शाते हैं। अगर आपको छोटे कोष्ठक में नहीं दर्शाना है तो आप इसके जगह में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करके भी इसको आप दर्शा सकते हैं। फिर से बता दें, पत्र के तीन भाग हैं। ये ऊपर वाला भाग है जिसको हम एड्रेस भाग बोलते हैं, ये बॉडी वाला पार्ट है जिसको हम बोलते हैं कि पत्र का जो मूल भाग है। उसके बाद फिर नीचे में हम धन्यवाद ज्ञापन करते हैं एक प्रकार से जिस अधिकारी को हमने लिखा है तो उसको बोलते हैं, इसकी शुरुआत यहाँ से होती है। यहाँ पर भी कोई ये ये अगले लाइन में है, है ना, ये उसके नीचे वाले लाइन में है सधन्यवाद। उसके बाद फिर हम इसी वाले भाग में आपका आज्ञाकारी, है ना, या विनीत शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। प्रार्थी शब्द का प्रयोग करना सबसे बढ़िया रहता है, मेरा ऐसा मानना है। विद्यार्थियों के द्वारा अपने प्राचार्य को जिस शब्द से सबसे बढ़िया शब्द है वो है प्रार्थी। तो आपने यहाँ पे प्रार्थी लिखा। उसके बाद हम बोले जैसे कि नाम लिखने की परंपरा नहीं है, नाम लिखना सही नहीं है, आयोग नाम लिखने से मना करता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, है ना, आपने क्या लिखा, है ना, विनीत लिखा या प्रार्थी लिखा या आपका आज्ञाकारी शिष्य लिखा। उसके बाद फिर यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, क ख ग, और कक्षा का उल्लेख कर सकते हैं जो कि आपने ऊपर में लिखा था कि दसवीं अ, या अगर मैं ग्यारहवीं या बारहवीं का किया था तो ग्यारहवीं कला संकाय। इस प्रकार से हम पत्र को पूरा करेंगे, अपना पूरा एड्रेस लिखेंगे। उसके बाद फिर हम उसी में जिस भाग में, जिस लाइन में, जिस लाइन में यहाँ पे आपने लिखा था ना, जो आपने लिखा था, है ना, क ख ग, उसी लाइन में इधर हम हम क्या करेंगे, दिनांक।
दिनांक इस प्रकार से लिखेंगे, है ना, यहाँ पे लिखेंगे, है ना, दिनांक, इस प्रकार से हम दिनांक का यहाँ पे उल्लेख करेंगे। दिनांक जो भी है, है ना, जो जो भी है मतलब जिस तारीख को लिखा जाता है उसी तारीख का। जैसे आप 24 तारीख है तो हम यहाँ पे 24 को इस प्रकार लिखेंगे, है ना, चौबीस शून्य पाँच दो हज़ार तेईस, जो भी तारीख है। तारीख एक आइडिया बताने का, का मतलब है कि सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से होनी चाहिए। तो कहने का मतलब ये है, पत्र को अगर इस ढंग से सिस्टमेटिक लिखा जाए, सही शब्दावली सही जगह पे सही तरीके से हो, तो पत्र देखने में भी अच्छा लगता है और इस प्रकार से आप कॉपी जांचने वाले को अपना नंबर देने के लिए आकर्षित कर सकते हैं। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी लोगों को पता है कि बिलासपुर का एक बेहतरीन सर्वश्रेष्ठ उभरता हुआ कोचिंग इंस्टीट्यूट के नाम से उभर कर आया है कि ये है COCO इंस्टीट्यूट। है ना, आम भाषा में COCO बोलते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम है Competition Community. और जैसे कि आपको पता है कि बिलासपुर का उभरता हुआ सबसे बेहतरीन कोचिंग इंस्टीट्यूट है Competition Community, जो कि मंगला चौक पे स्थित है। यहाँ पर आपको बता देते हैं कि यहाँ पर पीएससी मेंस का एक नया बैच शुरू हो चुका है और ये सभी विद्यार्थियों के लिए जो कि पीएससी मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बेहतरीन समय है। वो आकर यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, उससे पहले डेमो ले सकते हैं, उसके बाद अगर उनको सही लगता है तो वहाँ पर आकर एडमिशन ले सकते हैं कि यहाँ पर किस प्रकार से पढ़ाई हो रही है, आपके साथ में कैसे व्यवहार किया जाएगा, ताकि क्या-क्या बातें बताई जाएगी जिसके कारण से आपके नंबर्स बेहतरीन आ सकते हैं। तो आपको इसके बारे में ध्यान देना पड़ेगा। और चूंकि हम हम बात कर रहे हैं बेसिकली hindi या हिंदी विषय के बारे में, तो हिंदी विषय में क्या बारीकियां होती है, कैसे लिखा जाए, कैसे ना लिखा जाए, किन चीज़ों को लिखने से हमको बेहतरीन अंक मिल सकते हैं, कैसे लिखा जाए तो बेहतरीन अंक मिल सकते हैं, इसके बारे में आपका पूरा पूरा ख्याल रखा जाएगा। यूं तो सभी विषय के यहाँ पर विशेषज्ञ टीचर हैं, अलग अलग विषय के अनुभवी और विशेषज्ञ टीचर हैं, किंतु COCO इंस्टीट्यूट में हिंदी, बिलासपुर के ब्रांच में हिंदी मैं पढ़ाने वाला हूँ। अगर आप मुझे जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो यहाँ पर आकर देखिए, आप उसको सीखिए और आप पीएससी मेंस में खासकर हिंदी विषय में आप बेहतरीन नंबर कैसे ला सकते हैं, इसके लिए आपको COCO इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए, उसको देखना चाहिए। और सबसे पहले आप उसका डेमो क्लास ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको मेंस के लिए यहाँ पर है ना एडमिशन लेना है या नहीं लेना है। जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया दोस्तों कि पीएससी मेंस का बैच शुरू हो चुका है। हमारे यहाँ बैच का जो टाइम है सुबह के समय में सात से दस बजे है और शाम के समय पाँच से आठ बजे के बीच में है। तो आप सवेरे या शाम जैसे भी आपको सुविधा लगती है, जिस समय भी आपके लिए कंफर्टेबल टाइम रहेगा उसके आधार पर आइए, डेमो क्लास देखिए और अगर आपको सही लगे, आपको अच्छा लगे कि आपको यहाँ पर देखने सीखने को बहुत अच्छा मिल रहा है, तो आप यहाँ पे ज्वाइन कीजिए। So thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.